नमस्कार दोस्तों, Kiran ki rasoi se मैं आपका स्वागत है और आज मैं आपके लिए लाई हूँ ये हेल्दी और गर्मा गर्म कलरफुल वेजिटेबल सूप। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी बना है ये। और गर्मा गर्म सर्दी में तो बहुत ही अच्छा लगता है और आगे पीछे भी आप बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं सर्दियों में। तो ये पूरा बारह महीने आप बना सकते हैं सब्जियों का मज़ेदार सूप। तो चलिए देखते हैं कि Kiran ki rasoi se ये कैसे बनता है। यहाँ पर है मेरे पास ब्रोकली, कटी हुई बारीक मशरूम है, थोड़े से गाजर है, बिल्कुल थोड़े थोड़ी सब्जी लेनी है आपको। टोटली जो सब्जियों का क्वांटिटी है वो एक कप भर के सारी टोटल होनी चाहिए, एक से डेढ़ कप। और ये है एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और है लहसुन बारीक कटा हुआ, एक हरी मिर्च मैं इसके अंदर ऐड करूंगी थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए। तो मज़ेदार और कलरफुल बहुत ही हेल्दी ये वेज सूप बनता है। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, इसमें दो चम्मच ही ऑयल डाला है, ऑयल कोई भी आप ले सकते हैं। इसके अंदर हम सबसे पहले डाल रहे हैं लहसुन, जो कि हल्का सा सौते करेंगे, इसका कलर चेंज नहीं करेंगे। उसके साथ ही मैं डाल रही हूँ ब्रोकली, तो इसे हम सौते कर लेंगे, हल्का सा चला लेंगे। और ये सारी सब्जियाँ कैप्सिकम, मटर, बीन्स, गाजर सभी मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। ये सारी ग्रीन वेजिटेबल देखिए कितनी हेल्दी सब्जियां हैं ये। तो इसे हम हल्का सा चला लेंगे और ऐसे ही मैं सारी और भी सब्जियां इसके अंदर ऐड कर दूंगी। ये मैं मशरूम डाल रही हूँ इसके अंदर और डाल रही हूँ गाजर, स्वीट कॉर्न, सभी चीज़ें, प्याज है, ये सब बहुत ही हेल्दी है सारी सब्जियां। तो ये सारी सब्जियां हमने एक एक करके डाल देनी है, थोड़ा सा चलाते रहना बीच बीच में। अब जो बाकी की बची हुई सब्जियां हैं वो भी इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। तो कलर देख रहे हैं आप कैसे कैसे आ रहे हैं और सारे कलर हमारे इस सूप में आएंगे। और ये मटर भी चले गए लास्ट में। तो सारी सब्जियों को अच्छी तरह तेज आंच पर दो से तीन मिनट तक आपने सॉफ्ट होने तक चलाना, तेज आंच पर। ज़्यादा इसको ढकना नहीं है अभी, जब मैं बताऊंगी आपको तभी ढकना है। इस इस तरह से आप चलाते रहें इसे तेज आंच पर। और यही वेज सूप आप होटल्स में जाते हैं तो बहुत ही महंगा मिलता है, तो इसे आप घर पर ट्राई कर सकते हैं। और अभी तो सर्दियों में बहुत सारी सब्जियां आ रही हैं और रेट भी ठीक है, तो आप इन्हें घर पर भी बना सकते हैं इस तरह से। तो ज़रूरी नहीं कि यही सब्जियां चाहिए, जो आपको पसंद हो आप वो सब्जियां इसके अंदर ले सकते हैं। अब मैं इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ और डालेंगे हम इसके अंदर मिक्स हर्ब्स डालेंगे। और ये डाला मैंने इसके अंदर कम से कम पाँच से छः कप पानी डाला, क्योंकि मेरी जो सब्जियां थी वो डेढ़ कप भरकर थी। डेढ़ कप सब्जियों में आप पाँच से छः कप पानी डालेंगे। और इसी के साथ मैंने इसमें मिक्स हर्ब डाली है, नमक डाला है स्वाद अनुसार और ब्लैक पेपर डाली है थोड़ी सी टेस्ट के लिए, और डाले हैं थोड़े से चिली फ्लेक्स। ये देखिए अब आ गई हमारी हर्ब्स और आ गई ये चिली फ्लेक्स।
तो ये सारी चीज़ें इसका टेस्ट बढ़ा देंगी। वैसे तो सब्जियों का अपना ही स्वाद है, लेकिन जो हमारा टेस्ट बड है इंडियन, वो सारी चीज़ें इसमें मैं ऐड कर रही हूँ। तो इस तरह से आप इसे ढक देंगे और ढक कर सिम पर पाँच मिनट के लिए इसे बॉईल होने देंगे हम। बिल्कुल ये देखिए बॉईल हो गया और इसे हिला लेंगे। और लास्ट में जो कॉर्नफ्लोर है उसको अच्छे से हम घोल कर एक सेलरी बना लेंगे। और ये देखिए कॉर्नफ्लोर, इससे मैं थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से घोल लेती हूँ, कोई गांठ नहीं रहनी चाहिए इसके अंदर। तो ये जो हमारा सूप है कॉर्नफ्लोर, इसको क्या करता है, गाढ़ा करता है। तो ये सबसे ज़रूरी है। तो ये आप डाल देंगे तो आपका बिल्कुल होटल वाला सूप ये बनेगा। तो ज़रूर ट्राई करिएगा। ये इस तरह से आप इसे हिला दीजिए और दो से तीन मिनट तक तेज़ आंच पर बॉईल होने दीजिए और आपका सूप रेडी हो जाएगा। तो फिर आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। आप यहाँ चाहें तो डिनर में इसे खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी सूप है ये और हाजमेदार भी है। काफ़ी अच्छा लगा मेरी फैमिली को भी, सभी को। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा।
अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें। मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। Thank you so much. Bye bye friends.